हेलो स्टूडेंट्स मैं बानुदास देठे और मैं आप सभी का 21-bit education प्राइवेट लिमिटेड में स्वागत करता हूँ पीछली लेक्चर में हम लोग ने वीट स्टोन्स प्रीज देखा था और इसी की मदद से हम लोग ने unknown resistance को find किया आज हम लोग एक नया application देखते हैं जिसका नाम है मेटर प्रीज तो आज मेटर प्रीज देखेंगे सबसे पहले ये network को समझ लेते हैं यहाँ पर ये एक metal strip है ये एक metal strip है और ये लिए एक metal strip है तो इस diagram में तीन metal strip connect किया है पहले दो metal strip के बीच में एक gap रखा है जिसको हम लोग left gap बोलेंगे और यहाँ के जो दो metal strip है इसके बीच में एक gap रखा है जिसको हम लोग को find करना है और right gap में हम लोग ने एक non resistance connect किया है मिडल वारा जो metal strip है उसको हम लोग ने ग्यानुना मिटर connect किया है और ग्यानुना मिटर के आगे यहाँ पे एक jockey एनगे एक metallic point हम लोग ने connect किया है यहाँ पे A से लेके B तम एक 100 cm की एक wire है जिसका area of cross section बिल्कुल uniform है आपको ध्यान में रखना चाहिए यह जो metal bridge है इसका नाम इसलिए रखा है क्योंकि जो wire handle में ली है A B इसकी जो लंबाई है वो 100 cm है याने की 1 meter है A point जो है वो battery के प्लस याने की positive terminal को connect किया है और negative जो point है negative जो terminal है battery का वो key याने की plug के थ्रू रिवो स्टेट और रिवो स्टेट के द्रूपलों में point B को connect किया है यहाँ पे यह meter scale लोग ने fit किया है एक wooden block पर या table पर तो यह इसका explanation है याने की construction आप बोल सकते हैं अभी हमको working लेखते हैं कि यह कैसे work होता है सबसे पहले हम लोगों को यह button press करना होगा on करना होगा तो यह battery में से current flow होना शुरू हो जाएगा अभी जोकी हाथ में लेड़ो और इस wire AB के उपर अलग अलग point पे रहो आपको एक point ऐसा मिलेगा जहाँ पे इस ग्यानुला मेटर से current बिल्कुल 0 होगा याने कि यहाँ भी कोई भी deflection show नहीं करेगा इस point को लोग या तो balance point पे बोल सकते हैं या को लोग null point भी बोल सकते हैं इस point को भी mark करो mark करने के बाद A से लेगे D का जो length है measure करो और उसको LX नाम देटो फिर इस D को mark करो फिर D से लेगे B तक जो length है उसको LR mark करो अभी इसके आगे आपको 11 standard का कुछ topic recap करना होगा और उसी की मदद से हम लोग यह जो unknown resistance का mathematical formula है वो हम लोग derive करेगे तो concentrate करो यहाँ पर आपको पता होगा किसी भी wire का resistance माल लेते यह wire L है और जिसका area of cross section कुछ हम लोग माल लेते A है तो यह wire है जिसका area of cross section A है और लंबाई L है आपको किता होगा इस wire का resistance आर इसके length के proportional होता है याने कि जितनी लंबाई जादा उतना resistance जादा होता है और यह जो resistance है यह inverse के proportional to area of cross section होता है याने कि जितना बड़ा wire उतना ही चूटा resistance और जितना चूटा wire उतना ही बड़ा resistance याने कि पत्ले wire का resistance क्या होगा पत्ले wire का area of cross section क्या होगा काम होगा तो उसका resistance जादा होगा और में पड़ा है याने कि इसी भी wire का resistance हम लोग length और area of cross section में present कर सकते हैं आप सभी को width stones bridge का balancing condition याद होगा क्या है balancing condition x upon r याने कि यहां का resistance divided by यहां का resistance सो मैं लिखूँगा x upon r is equal to यहां का resistance याने कि section ad का resistance so rad कितना मैं rad लिखा है rad divided by dv section का resistance यह लिखूँगा मैं r dv यह कहां से लिखा हम लोग है from the balancing condition balancing condition of width stones bridge right तो x upon r is equal to r ad का value पूट करो r ad मतला rho l x upon a यहां पर देखो यह जो specific resistance है यहां कि इसको हम लोग resistivity भी कोड़ते हैं तो इसको specific resistance भी सेमी रहेगा इसका भी specific resistance रो ही रहेगा यहां भी area of cross section भी सेमी रहेगा क्योंकि wire जो लिया है वह uniform cross section के लिए है खाली जो left side का section है उसके length हम लोगने lx resume किया है और right side का section है उसकी जो length है उसको इसको एला resume किया है या तो considerate किया है अभी देखो यहां पर rdb यहांने कि यह value put करने होगी so rho lr by a तो मैं इसको थोड़ा सा simple way में लिखता है x upon r अभी देखो इसको simplify करते है x upon r is equal to यह rho और यह rho cancel होगा यह a और e cancel होगा तो यह बचेगा lx upon lr इसको और simplify करते है x is equal to यह r यहां पर लेके जाते तो r into lx divided by lr तो यह हमारा formula होगा है to find the unknown resistance x अभी देखो यह जो वायर अपलोगने ab हिया है इसका जो लंबाई है वो 100 cm तो अगर मुझे मादलो lr यह length लिखनी है इतनी length अगर लिखनी है lr को क्या लिख रहा है 100 minus lx तो मिलेगा lr तो 100 minus lx तो इस तरीके से मैं unknown resistance को find कर सकता हूं और नेक्स्ट आपलोग अप्लिकेशिंस ऑफ विट्स्टोन ब्रीज देखते हैं सबसे पहला अप्लिकेशन जो मैंने आपको पहले भी बताया था वो है इस उसे तो मेजर दिभावर्य रोव वेलो रुव रुट्स्रा ओर मोभी प्रिसाइज दूसरा आप्लिकेशन एप यूसे तो मेजर कॉंटिटी सट्रेश घैर्मिमितर रुट्स्टाइज के अपासिटर्स इंडटर्स अंडिमितर्स तीसरा जो हह है इस उसे तो मेजर फ और ये करने के लिए हमारे पास अभी तग hold meter जैसे devices अवेलेबल थे लेकिन अगर हमें precise measurement करनी है अगर हमें accurate measurement करनी है तो इस hold meter का जो resistance है वो infinite होना ची ताकि वो कुछ भी current सरकुर में से draw नहीं कर सके लेकिन ऐसे hold meter को design करना practically possible नहीं है इसलिए मैंने आज आपके लिए एक नया device लाया है जिसका नाम है potential meter सबसे पहले मैं आपको इसका principle explain करता हूँ द्यान से सुनना देखो मान लेते हैं कि यह एक wire है और इसका area of cross section uniform है potential meter का principle क्या बताता है potential difference between these two points यह जो दो points है इन दो points के बीच में जो भी potential difference रहेगा वो उस point के बीच में जितना भी length है उस wire का उसके proportional रहे हैं मैं फिर एक बार आपको बताता है potential difference between any two points of the wire is directly proportional to the length of the two points of that wire इसके बाद मैं आपको potential meter का जो principle है वो explain करता हूँ देखो यहाँ पर मैंने एक wire लिया है A से लेके B का यह जो wire है उसका length capital ले रहे है और उसका जो total resistance है वो capital R है और इस wire का जो cross section है वो बिल्कुल uniform है यहाँ पर एक battery connect ही है और battery का एक internal resistance जो की smaller मैंने यहाँ पर पिंचेक दिया है इस battery में से माल लेते है current कुछ I flow होड़ा है capital I तो देखो I is equal to according to home's law current क्या होता है voltage divided by resistance यहाँ पर voltage किसा है capital E divided by resistance अभी यहाँ में देखो इस wire का resistance जो है वो capital R है और यह जो battery का internal resistance small r तो I equal to E upon R plus small r अभी इन दो वोईट के बीच में मुझे potential difference को mention करना है VAB में इसको लिखता है VAB अने की potential difference between these two points is equal to I into resistance of the wire So I equal to E upon R plus small r into यह वाला R तो यह हो गया VAB दोनों साइट से वे अगर आपनों L से divide करते है capital M से तो यह बन जाएगा VAB divided by capital L is equal to ER divided by capital L into R plus small r अभी देखो इस diagram में इस network में यह जो बैटरी है यह जो potential difference यह जो EMF है यह constant है और अगर यह constant है यह R पी constant है यह भी constant है तो right side constant है right तो मैं होड़ सकता है VAB upon capital L is constant और मैं यह भी देखता हूँ VAB is directly proportional to capital L यह जो constant है इसको हम लोग K लिखेंगे और K का मतलब क्या होता है potential gradient potential gradient कैसे define करदा है potential difference per unit length तो यह है principle of potential potential difference between any two points is directly proportional to the length of the wire अभी देखो हम लोगने point c लिया है अभी इस a point से लिके c point तक का length इतना है small है तो यह जो potential difference रहेगा इन दो point के बीच में यह क्या है अगर अगर मैंनोंते VAC है तो VAC क्या हो जाए इस directly proportional to L तो क्या मैं ऐसा लिकूँ VAC is equal to K into small L where K is the potential gradient so K का मतलब क्या होता है potential gradient next हम लोग potentiometer के कुछ users देखेंगे यहाँ पे दो users है potentiometer के एक है to compare the EMF of cells यहाँ की cells के बीच में comparison लोग करेंगे और यहाँ पे दूसरा जो application use है वो है internal resistance को fine करना यहाँ की cells के अंबर जो भी internal resistance होता है उसको fine करना सबसे पहला जो application है उसमें दो methods है एक है individual method और दूसरा है some and difference method तो हम लोग सबसे पहले individual method को discuss कर लेते हैं यहाँ पे देखो यह एक बड़ा battery लिया है यह जो cell है इसका value काफी जादा है इन दो cells से cell की comparison E1 और E2 यह जो cells है यह comparatively छोटे value के लिए है इस capital E के comparison है तो इसका working start करते है यह key जो है उसको press करो प्रेस करेंगे तो यहाँ से current flow और शुदू हो जाएगा तो current flow होगा right सबसे पहले आपको करना क्या है यहाँ दो keys है तो K1 को close करो और K2 को open रहो यहाँ कि इस K2 को open रखेंगे और K1 को close करेंगे यहाँ कि इसको करेंगे तो E1 सरबूट में आए यहाँ पे procent करना है चला यहाँ पे जोकई को क्या करना है इसे इसकेशज हुरो लिघा तरने रखार्ट vendor हों बभलेगा तौरब सैक्ठाटेशल या आलोमेर्य में जोन करने पेट्वैन तो इस पॉइंट को मार्क कर लेता है कुछ point P या कुछ mark कर लेते हैं फिर A से लेके P तर क्या करेंगे इसका length measure करेंगे assume करते हैं कि इसका length कुछ L1 रहेगा और आपको पता है कि जो principle अप्रिंसिपल का उसके according voltage between these two points assume कर लेते हैं कि वो कुछ even है यहां का even इसी point के across appear होगा so even is equal to k into L1 यह आपने principle में की देखा होगा कि जो potential difference है वो सीधा इस length के proportional रहेगा so even is equal to k into L1 तो यह first part है यहां पर मैं लिखता है with k1 closed and k2 open तो even is equal to k into L1 अभी करना क्या है second part में यह k1 को open रखना है तो यहां से अगर current आएगा तो यहां से आगे फिर यहां से आगे फिर यहां क्या करते है जोकी को उठाना है और अलग अलग करना है फिर आपको एक point कुछ null point मेलेगा माल लेते कुछ p dash रहेगा यह से लेके p dash तक कुछ length measure करते है माल लेते है वो length कुछ L2 रहेगा और अभी circuit में जो भी battery आई रहे है वो है e2 और e2 is equal to k into L2 आपको यहीं करता हूंगा कि potential difference length के proportional होता है इसके लिए यह पोटेंशियो मेंटर का principle यूज करके यह question number 2 नहीं का division दे रहेते हैं so e1 divided by e2 is equal to kl1 divided by kl2 तो इसका answer order का e1 upon e2 is equal to L1 upon L2 तो अगर L1 और L2 अगर हमें पता है तो हम लोग sales का comparison easily कर सकते हैं तो हम लोग next method है वो देखते हैं उसका नाम है some and difference method यह भी दो sales को compare करने के लिए use करते हैं e1 और e2 हमारे दो sales है जिनको हमें compare करते हैं एक चीज़ आपको ध्यान में रखने होगी e1 और e2 की जो values है वो comparatively कम लेने हैं इस sales या battery के values है इस diagram का working game आपको दो पार्ण में देखते हैं सबसे पहला बार देखो यहाँ पर k1, k2, k3 और k4 यह चार पीज़ है यह चार बटन है सबसे पहले हम इस k1 को close करेंगे और k3 को भी close करेंगे और k2 और k4 इनको open होगे तो मैं यहाँ पर लिखता है k1 and k3 closed और k2 and k4 open तो start करते हैं यहाँ पर की है इसको प्रेस करो आपको एक point ऐसा मिलेगा मान लेदे कुछ point P उसको हम लोग null point या तो balance point हो रहेंगे जहाँ पर 11 meter में से कोई भी current pass नहीं होगा यहाँ कि 11 meter कोई भी deflection show नहीं करेगा तो हम लोग mark करते हैं इस point P को A से लेके P ता length को measure कर रहें और मानते हैं कि यह length आएगा कुछ L1 अब इस potential meter का principle क्या बताता है principle जो भी potential difference दो point के बीच में है वो उस point के बीच में जो length होगा उसके proportional रहें तो हम लोग ने length तो L1 लिया है अब इसके बीच में potential difference कितना appear होगा वो देख ले रहें देखो यह जो पाटिक E1 है मैंने यहाँ में draw की है यह plus और यह minus यह E1 मान लेते हैं जबी भी ध्यान दो जबी भी पहले cell का minus terminal और दूसरे cell का plus terminal एक साथ connect करेंगे तो cell का addition होता है तो हम लोग लिख सकते है E1 plus E2 यानि की cell का addition होता है तो AP equal length दी इसके across यह वाला potential appear होता So E1 plus E2 is directly proportional to L1 लिख सकते है या तो equal to k into L1 लिख सकते है इसको equation number 1 लिखते है तो यह हो गया हमारा part 1 तो अभी आप लोग पार्क 2 देखते हैं पार्क 2 इसी मेतर पार्क 2 आप लोग देख लेते हैं अभी आपको k1 और k3 open करने है k1 and k3 open और जो k2 और k4 है k2 and k4 इनको close करने है अभी देखो k1 और k3 को open रखा है और k2 और k4 को अब लोग में close किया है स्टार्ट करते हैं यह बटन प्रेस करो current low होगा प्रेश यहां से आरे सब्सक्राइब द्सक्राइब में और खोर्क नहीं को पी डैश्न लेंग्ट मेजर कर वेते हैं है अभी इस लेंग्ट के एक्रोस कितना पोटेंशेट डिफरेंस अपर वो देख लेंगे हैं यह प्लास और माइनस ये प्लस और माइनस सेल था यह फिर यहां से करना इसे जाएगा फिर माइनस आएगा पहले फिर माइनस आएगा फिर प्लस आएगा तो एक केस समझ लेते हैं जब हम लोग माइनस और माइनस एक साथ कनेक्ट करते हैं एको पहले सेल का माइनस और दूसरे सेल का माइनस या तो पहले सेल का प्लस और दूसरे सेल का भी प्लस प्लस-प्लस जब कलेट कर रहे हैं तो अब सेल का सब्ट्राक्शन होता है यहाँ पर अम लोग मान लेते हैं कि कुछ इवन थोड़ा सा बढ़ा है इडू से इसके लिए अम लोगे इवन मैंनस इडू लिए है तो सेल में सब्ट्राक्शन होता है तो इसलिए यह जो लेंट दी एडू डैश इसके एक्रोस इवन माइनस इडू यह जो पोटेंचिल डिफरेंस यह वो एपियर होगा इसको अवे इसको अफ़ेंट और डिवाइड़ेंट अपलाई करते हैं तो हमें करना क्या होगा क्पेंट और डिवाइड़ेंट में numerator और denominator को add करना होता है और numerator में लिखना होता है E1 plus E2 plus E1 minus E2 यह addition हो गया और denominator में subtraction लिखना है So E1 plus E2 यह numerator लिख दिया फिर subtract करके denominator लिखना है So minus E1 plus E2 हो जाएगा Same चीज़ आपको right side भी कर दी है So L1 plus L2 और denominator में L1 minus L2 हो जाएगा यहाँ पर देखो E2 और E2 cancel हो जाएगा और यहाँ पर E1 और E1 cancel हो जाएगा So E1 plus E1 क्या बचाएगा? Twice E1 और यहाँ पर twice E2 और two to cancel हो जाएगा So E1 divided by E2 यह twice E1 हो जाएगा और यहाँ भी twice E2 हो जाएगा So two to cancel हो जो E1 upon E2 is equal to L1 plus L2 upon L1 minus L2 यहाँ कि यह जो दो length है L1 और L2 इनको measure करने के बाद हम लोग cells को compare easily कर सकते हैं तो यह है second method that is sum and difference method तो next use देखते हैं Potentiometer का वो है to find the internal resistance of a cell यहाँ कि यह जो cell है even इसका जो internal resistance small rn वहाँ है find करना है तो इसका भी working देखते हैं यहाँ पे key है right So key को press करो on करो current flow ना start होगा right यहाँ भी यह key है right सबसे पेले हम लोग क्या करते हैं पार्ट 1 में K2 is open इसको open कर देख So यह K2 को open किया यह open अगर होगा तो यह वला पार्ट इसमें से हटी जाएगा तो बच्चे के काई उपर का पार तो जैसे हम लोग यहाँ पे button press करेंगे on करेंगे current flow ना start हो जाएगा फिर current ऐसे flow होगा उपर जाएगा फिर even में से जाएगा R से जाएगा फिर फिर आगे जौकी है फिर जौकी उटाना है और अलग-अलग point पे touch करना है और हमें एक point मिलेगा कोई मानलो point P है जो null point रहेगा null point एने की balance point होता है जिसमें से जहाँ पे current flow नहीं होगा तो यहाँ से यहाँ तर A से लेगे P तक मिले जो length दिया है उसको कमाल लेते हैं कि L1 रहेगा इसको L1 लेते हैं अभी इसके across कौन सा potential difference आपियर होगा E1 E1 is equal to k times L1 निखते हैं इसको equation number 1 अभी देखो दूसरे part part number 2 में अभी जो k2 open रखता है अभी आगा उसको close करेंगे यह तो अमनों close करेंगे क्योंकि यह तो button है इसको on करना ही ठीक है so k2 is closed right so इसको भी close करना है तो आपरेशन k1 को on करो current flow होगा अभी देखो यहां से यहां तब A से लेके अभी पॉइंट पी डैस लेते कुछ ग्यालमेटर से यह सरकुल पे से current रहोगा फिर आगे लिए यहां से आएगा फिर अलग अलग पॉइंट पे तच करना है फिर एक पॉइंट के लेगा जहां पे ग्यालमेटर मेंटर पे जीरो होगा उसको मार करेंगे मार लोग पी डैस है और A से रहे के पी डैस तक का जो लेंग्ध आप लोग एजू करते कुछ एल्टू रहे लेकिन अभी इसके एक्रोस उनसा पॉटेंटियल डिफरेंस आपियर हो तो मार लेते कुछ यहां पे पोटेंटियल डिफरेंस रहेगा अर यह जो V है वो ल्टू के प्रपोस्ण रहेगा यह जो पोटेंटियल डिफरेंस यहाँ पे जो भी रहेगा वो फी लेते हैं तो यह K इंटू L 2 होगा इसको equation number 2 मान लेते हैं equation 1 divided by equation 2 equation 1 and question so E1 upon V is equal to K L1 इसमें से K और K खेंसे तो यह क्या पचाएगा E1 डिवाइद बाई V is equal to L1 divided by L2 अभी देखो यह जो इंटर्नल जो सर्पूर है यह वाला Complete सर्पूर है इसमें आपनों के वी एल लगाता है तो kvL से हम लोग current लिख सकते हैं इस में से, तो मुझे current अगा लिखना है, तो मैं लिखूंगा, r is equal to, यहां का जो voltage है, कितना है हो, e1 divided by resistance, कितना resistance तो small r plus capital r, यह तो हम लोग capital r plus small r लिख सकते हैं, अभी हमें potential difference, निकालना है कितना लएगा, so v is equal to, so i की जागा पे, e1 divided by r plus small r, और यह वाल r में put करता है, so यह v होट जाएगा, right, so यह जो v का value है, वो यहां पे put करेंगे, so e1 divided by v, v कितना है, e1 in this r, r plus small r, is equal to l1 divided by 1, तो यह e1 और e1 cancel होजाएगा, therefore, यह r plus r उपर जाएगा, तो r plus small r divided by capital R, is equal to l1 upon l2, so therefore, यह यहां यहां के division होजाएगा, यहां में यहां में के मैंटिक आप जाएगा, so equal to l1 divided by l2 into r, तो यह left side में जाएगा r plus small r, therefore, small r is equal to, यह r यहां में जाएगा का होगा, subtract होगा, so l1 divided by l2 into r, l1 divided by l2 minus 1, तो यह r होगा, so therefore, यह r is equal to r into bracket l1, और यह minus l2 into 1, l2 divided by l, so इस तरीके से हम लोग, internal resistance of a cell, find कर सकते हैं, next हम लोग advantages देखेंगे, potential meter के over the hold meter, देखें पहला advantage का है, potential meter is more sensitive than a hold meter, sensitive का मतलब होता है, it is more accurate, more precise values measure कर सकता है, कौन potential meter, दूसरा जो advantage है, it can be used to measure potential difference, as well as EMF of a cell, यहने कि अबनों PDB measure कर सकते, as well as EMF भी measure कर सकते हैं, a hold meter always measures terminal PD, and as it draws some current, it cannot be used to measure an EMF of a cell, याने कि, terminal potential difference अगर measure करना है, तो वो useful है, लेकिन, अगर EMF का voltage measure करना है, तो वो useful नहीं है, क्योंकि वो कुछ न कुछ current, draw करता है, क्योंकि उसका जो infinite resistance होना चाहिए, वो infinite resistance नहीं होता है, तीसरा लेक्ट है, measurement of a PDE or EMF is very accurate in the case of a potentiometer, वो हम लोगे पेले की देखा है, a very small PDE of the order of 10 to the power minus 6 volt, हम लोग measure कर सकते हैं, और fourth जो point है, least count of a potentiometer is much better as compared to that of the volt, मैं आपको least count क्या होता है, वो बतलता है, least count का मतला smallest value of any measuring instrument, या तो आप बोल सकते smallest या तो accurate value, ठीक है, accurate value या तो precision value आप बोल सकते है, जितना least count कम, उतना ही ज्यादा precise measuring instrument रहेगा, so list count is inversely proportional to the precision of the instrument, तो list count क्या होना चाहिए, कम से कम होना चाहिए, और यहाँ पे list count जो potentiometer का है, यह ज्यादा अच्छा है, इस से volt meters, यानि कि कम रहेगा list count potentiometer का, ताकि वो more accurate value measure कर सके, उसके बाद यह को demerits है, potentiometer is not portable, यानि कि एक जगा से, दूसरे जगा तक हम लोग potentiometer का लेके नहीं जा सकते हैं, so it is not portable, दूसरा जो demerit यानि कि disadvantage है, direct measurement of PD और EMF is not possible, यानि कि directly हम लोग measure नहीं कर सकते हैं, कोई भी potential difference को, तो इस तरीके से हम लोग नहीं advantages देखें, और कुछ demerits भी potentiometer के हम लोग देखें, तो next topic हम लोग देखेंगे, वो है galonometer, galonometer का सबसे पहले हम लोग use देखते हैं, it is used to detect small electric currents, यानि कि छोटे-छोटे currents को अगर measure करना है, तो galonometer हम लोग use करते हैं, basically galonometer के दो types होता है, एक तो suspended या तो pivoted type galonometer होता है, और दूसरा moving type यानि कि moving coil galonometer होता है, यहाँ पे हम लोग जो galonometer देखेंगे, वो suspended या तो pivoted type galonometer देखेंगे, तो सबसे पहलें एक construction समझ लेते हैं, बोर्ड पे देखो, नौर्थ और साूर्थ पोल्ड जो है, horse-shape magnet के उनके बीच में रखी है, अभी हम लोग ज्या करेंगे, इस coil में current pass करेंगे, जैसे हम लोग current pass करेंगे, तो coil का deflection होगा, और यह जो deflection है, यह current के proportional होता है, यानि कि जितना ही ज्यादा current, उतना ज्यादा deflection होगा, और जितना कम current, उतना ही कम deflection होगा, यहाँ में यह जो deflection होगा, यह हमें pointer के थूँ, यह जो pointer का position रहेगा, उसके थूँ हमें यह current या तो potential difference कितना है, वो हमें समझेगा, यानि कि हम लोग ने देखा कि, moving coil galvometer में, अगर हम लोग suitable adjustment करते हैं, तो हम लोग moving coil galvometer को, या suspended type galvometer को, या तो emitter में current measure करने के लिए, या तो hold meter में potential difference को measure करने के लिए use कर सकते हैं, previous topic में हम लोग ने galvometer देखा, और galvometer की मज़द से हम लोग ने small currents को measure किया, लेकिन अगर हम लोग large currents galvometer से pass करते हैं, तो galvometer damage हो सकता है, इसलिए अगर हम लोग को बड़े current, जने कि high value के currents अगर measure करने हैं, तो galvometer में कुछ modifications हमें करने पड़ेंगे, और फिर तभी हम लोग galvometer को high value के currents को measure करने के लिए use कर सकते हैं, तो देखते हैं कि कौन से modifications हम लोग करना चाहिए, सबसे पहला modification है, its effective current capacity must be increased, यहनि कि current carrying capacity जो है, वो increase होनी चाहिए, दूसरा जो है, उसका resistance बहुत काम होना चाहिए, current capacity तो बड़ा नहीं है, क्योंकि large current हमें measure करने है, resistance उसका decrease करना है, काम करना है, और तीसरा जो modification हमें करना है, कि वो damage नहीं होना चाहिए, तो it must be protected from the possible damages, which are likely to be the passage of an excess electric current, यहनि कि जो ज़्यादा current हमें को pass करेंगे, उससे जो damage होता है, ग्यानोड़ मिटर, उससे हम लोग को prevent करना है, तो यह जो हम लोग echo करेंगे, वो एक small resistance से अजो करेंगे, और वो resistance हमें बिल्कुल parallel में connect करना पड़ेगा, ग्यानोड़ मिटर के, तो ऐसे resistance को हम लोग shent बोलते हैं, तो देखते हैं कि इस shent के क्या uses है, uses of a shent, it is used to divert a large part of total current, by providing an alternate part, मैं अभी diagram के थूँ आपको बदा हूँगा, कि कैसे यह divert करता है, कि large part जो है shent के धुरूप लेता है, और फिर galometer को damage होने से बजाता है, thus it protects the instrument from the damage, दूसरा जो है, it increases the range of an ammeter, range का मतलब होता है, कि ammeter छोटे values से लेके, ज्यादा values तक हम लोग current measure कर सकते हों, यहने कि, जैसे galometer में small currents को भी measure करते थे, और high value के current हम लोग measure नहीं कर सकते थे, लेकिन ammeter जो है, small से लेके high value के currents भी measure कर लेता है, यहने कि range हम लोग increase कर सकते हैं, by using this shent, तीसरा जो है, it decreases the registers between the two points, to which it is connected, यहने कि, जो भी दो point में लोग connect करेंगे, इस ammeter को, तो यह दो point के बीच में, जो भी resistance रहेगा, वो भी कम होगा इस shent की मदाद से, तो हम लोग ने use this of shent देखा, कि कैसे shent current को increase करता है, और resistance को decrease करता है, यहाँ पे देखो मैंने कैसे, इस shent resistance को connect किया है, आपको मैंने modification में यह भी बद रहा था, कि इस ammeter का resistance की वज़ा से, यहाँ से current draw होता है, और measurement डलफ होता है, इसके लिए, यहाँ का जो ammeter का resistance है, वो बिल्कूल 0 होना चाहिए, आइडियरी इस ammeter का resistance 0 होता है, इसके लिए यहाँ की small, यहाँ की low value resistance, जिसको हम लोग shent बोलते हैं, उसको हम लोग में parallel connect किया है, इस kilometer के resistance के across, तो चलो इस resistance, इस shent का value निकालते हैं, यहाँ से रेको current I है, जो की total current है, यहाँ पे भी यह total current I होगा, इसमें से कुछ current galometer के जाता है, और most of the current जो है, IS, वो shent के थूँ पास होता है, क्योंकि shent का value काफी काम है, और आपको बता है कि current जो है, वो low resistance वाला ही path follow करता है, तो most of the current shent draw करेगा, और कम से कम current galometer से पास होगा, और इसकी वज़े से galometer damage होना भी बच जाएगा, तो देखते हैं, shent का value काई से निकाले में, यहाँ पे देखो, यह point और यह point, इन दोनों point के बेच में, जो भी potential difference है, मतलब galometer के across और shent के across, यह दोनों भी potential difference किया हुआ, सेम होँआ, क्योंकि दोनों भी यह parallel में connection गिया है, देखते हैं, PD across galometer resistance G, is always equal to PD across shent resistance S, तो PD का मतलब क्या होता है, current into resistance, तो यह current है, और इसका ही resistance है, so IG into G, is equal to PD across S, S में जो current पास होता है हो, IS है, और यह resistance, तो क्या होज़ आएगा, IS into S, तो यह होगा है, अब यहाँ में देखो, यह जो junction है, यह conductor है, यह conductor है, यह भी conductor है, यह भी conductor है, तो इस junction पेवलोग माल लेते हैं, यह junction कुछ यह point नाम देते हैं, तो इसको अब लोग KC नगर अपलाए करते हैं, तो देखते हैं क्या आप है, KCL at junction A, तो current is entering, market as positive, current is living, market as negative, current जा रहा है, तो उसको भी negative लिपो, IG is always equal to 0, तो इसमें से अब लोग माल लोग यह IS, उस साइड भी लेके जाएंगे, इसको क्या हो जाएगा, I minus IG is equal to क्या हो जाएगा, IS हो जाएगा, तो यह IS का value है, यहाँ पर put कर दो, तो क्या हो जाएगा, therefore, IG into G is equal to IS, IS की जग़ापे क्या put कर रहा है, I minus IG, रहेख, IS की जग़ापे मैंने I minus IG put किया, और यह क्या है, S, तो therefore, यह S राइट साइट में रहते हैं और इसको नीचे ले लेते हैं, तो S इसी कोड़ क्या हो जाएगा, I G into capital G divided by I minus I G, तो यह जो formula है, यह है shant resistance का formula, तो अगर हमें ग्यालो मेटर का current पता है, total current पता है, और ग्यालो मेटर का resistance पता है, तो हम लोग shant resistance पी easily find पर सकते हैं, माल लेते हैं कि यह जो total current है, I, वो अगर मानलो N times I G है, N times I G अगर है, तो क्या होगा, यहाँ पे put कर दे रहे है, so therefore, S is equal to, यह I G into G divided by, यहाँ पे I G जगर पर क्या लिखना है, N times I G लिखना है, minus I G, तो this implies, S is equal to, यह I G into G divided by, यह comment आएगा, तो I G into N minus 1, यह I G और I G cancel लिखना है, so implies, S is equal to G into bracket N minus 1, तो यह भी एक shant का formula है, अभी अब लोग second case देखते हैं, second case में क्या करना है, fraction of the current flowing through this shant, वो निकालना है, तो वो लोग fraction of current निकालते हैं, यहाँ पर देखो, यह P D across G, और यह P D across S, अब लोग यहाँ पर लिखते हैं, सो इसके across का P D, यहने की I G into G, यह P D, और इसका भी P D लिखते हैं, current into resistance, so is equal to I S into S, अभी देखो, I G की जगा पर कुछ पूटता आता है, अगर यहाँ से लोग देखेंगे, तो I G अगर यह साइट पर लिखे जाएंगे, तो I G क्या हो लेगा, I minus I S, तो I minus I S, इसको पूट करेंगे, I G को, into G is equal to I S into S, तो यहाँ पर मैं supplement देखेंगे, since I G is equal to I minus I S, यह KCL मैं हम लोगे देखेंगे, so therefore, I minus I S, यहाँ पर मैं multiply करो, I into G, so I into G, minus I S into G, is equal to I S into S, therefore, I into G is equal to, यहाँ पर प्लस हो जाएगा, so I S into S plus I S into G, so इसमें से I S कॉमन आएगा, so I S into S plus G, यह इसाइगे, I into G था, तो यह I यहाँ पर डिवाइड करो, so यह क्या बजाएगा, I S divided by I, और यह वाला यहाँ यहाँ पर डिवाइड करो, so G divided by S plus G, तो यहाँ के अगलों में जो expression obtained किया है, I S upon I, यानि कि हमें fraction of current देखेंगे, कितना current, total current में से, कितना current इस shunt में से pass होता है, तो यह यहाँ पर डिवाइड कि हमें, G upon S plus G, तो यह fraction of current, which is passing to shunt है, next topic हम लोग देखते हैं, ग्यालों मेटर ऐसे होल्ट मेटर, सबसे पहले हम लोग कुछ changes देखते हैं, modifications देखते हैं, कि ग्यालों मेटर में कोईट से changes करने पड़ेंगे, तब हम लोग ग्यालों मेटर के सा उसको यूज कर सके हैं, सबसे पहला modification जो है, its voltage measuring capacity must be increased, यानि कि ग्यालों मेटर में हम लोग जादा, मतलब range जो है, ग्यालों मेटर का, वो कम था, तो इसका range भी हमें क्या करना है, बढ़ाना है, और voltage carrying capacity भी जो है, वो हमें बढ़ानी है, second जो है, its effective resistance must be increased, यानि कि जैसे ammeter की case में, अब लोग ने current capacity को क्या किया था, increase किया था, resistance को decrease किया था, लेकिन voltmeter में, voltage carrying capacity increase करनी है, और resistance भी increase ही करना है, तीसरा जो है, it must be protected from the possible damages, which are likely due to excess of applied potential difference, यानि कि हम लोग अगर ज्यादा potential difference अप्लाई करते हैं, तो हमारा तो gamelometer, वो damage भी हो सकता है, तो इसलिए हमें इससे भी protect करना है, तो ये करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, हमें एक high value resistance, infinite value resistance हमें connect करना पड़ेगा, सेरीज में किसके gamelometer करना है, चलो देखते हैं कि ये high value resistance हमें कैसे connect कर सकते हैं, डाइगराम में देखो, या high value resistance है, या ideally infinite होना चाहिए, या हम लोग ने सेरीज में connect किया है, gamelometer resistance के साथ, इसके benefits हम लोग ने देखे दे, ये क्या करता है, जो potential difference की measuring capacity है, उसको बढ़ाता है, दूसरा इसका effective resistance भी increase करता है, और तीसरा ये gamelometer को damage होने से रोगता है, तो हम लोग इस x जो है, ये जो high value resistance है, इसका value भी find out करते हैं, तो यहाँ पे देखो, मैंने v mark किया है, ये दो point के बीच पे जो potential difference, यहाँ पे मैंने mark किया है, ये ही दूरoo points है, और ये भी दो points है, ये रोग नहीं हैं, नहीं जो point है, वो parallel भी, तो यहाँ पे छो वी रहे गा, वही ही यहाँ यहाँ भी यहाँ पे रहे गा, और वही वी यहाँ भी रहे गा, तो, हम लोग सबसेaheल स início ही प्लस मर किर एकनखेंए अतों, और ये स्सक्राइब एक तो पीड क्या हो इन्टू लीका उनर्फ इसक्राइब तो ये अमट आपका 2,000 आइज़ी सिन्जे़क यहां?" यह आउटर लूप है यह आउटर लूप है उसमें मैं KVL आपला करता है so KVL at KVL at outter loop आप बोल सका है आउटर लूप तो माइनस से लिके प्लस राइज हो रहे है तो प्लस मार करो राइट और यह PD कितना है V, फिर आगे जाएंगे, यह प्लस ते लेके माइनस ना, फॉलो रहा है, प्लस ते माइनस, नेगेटिव साइन कंचेडर करो, IG इंटो X, PD को लिखो, फिर यहाँ प्लस ते लेके माइनस, यह फॉलो रहा है, फिर यह PD लिखना है, IG इंटो G, and that should be equal to 0, यहाँ पे यह प्लस लि राइट सेमल लेके जाएं, so V minus IG इंटो G is equal to IG into X, तो इसमाले term को में राइट सेमल है, इंप्लाइज, अभी X को निकालना है, तो X is equal to IG को, यहाँ पे जाके डिवाइट करते हैं, so V divided by IG minus, यहाँ का IG, डिवाइट को तो कैंसल हो जाएगो, so यहाँ पे G ही बजाएगो, so this is how we can find out the X, अभी इसी expression को हम लोग और एक terms में express कर दा है, मान लेते हैं कि यहाँ पे जो voltage है, V, जो total voltage है, यह मान लेते हैं कि, it is equal to N times VG, याने कि, यह VG क्या है, the voltage across the 11 meter, तो इस VG को में, N into VG को में IG into GB लिख सकता है, तो यह VG का मतलब क्या है, voltage याथो potential difference across galonometer, तो यह V का value, अमलोग यहाँ पुख कर दे है, so implies X is equal to V, यह VG का value कर दो, so N into IG into G, divided by, यह IG रहेगा, और minus IG, यह IG, यह IG, यह कैंसर हो जाएगा, so this implies X is equal to N into G minus G, this implies, यह G और G common निकालो, so X is equal to G into bracket N minus 1, तो इस तरीके से हम लोग, यह जो high value resistance है, वो find out कर सकते हैं, तो अभी तरक हम लोग ने, emitter और hold meter, detail में देखा, अभी हम लोग, दोनों के बीच में, क्या difference और क्या similarity है, वो देखते हैं, comparison of an emitter and a hold meter, सबसे पहला comparison देखो, it measures the current, तो यह current measure करता है, और यह potential difference को measure करता है, दूसरा point, यह हमें जहाँ लोग, series में connect करते हैं, और इसको parallel में connect करते हैं, तीसरा जो है, it is an MCG with low resistance, यह जो low resistance, ideally zero होता है, और यहाँ में MCG ही है, but with high resistance, ideally कितना होता है, infinite, fourth point देखो, smaller the shent, shent का value जितना भी कब है, उतना ही ज़्यादा current rule लोग measure कर सकते हैं, और यहाँ पे larger its resistance, greater will be the PD, यहाँ पे जितना ज़्यादा resistance, जितना infinite resistance हो सकता है, उतना ही जाना, अम लोग PD या potential difference measure कर सकते हैं, fifth point देखो, resistance of an ammeter, क्या होता है, SG upon S plus G, यहाँ तो हम लोग G upon N लिख सकते हैं, और यहाँ पे resistance of volt meter क्या होता है, G plus X, याँ तो N times G, जो कि हम लोग यह previous topic में देखा हैं, हम लोग current electricity के उपर, जितने भी numericals हैं, वो देखेंगे, numericals को start करने से पहले, आप सभी को किर्चोप्स current law और किर्चोप्स voltage law याने कि KCL और KVL अच्छे से पढ़ने होगे, और तभी आप इन laws को numericals में अप्लाई कर सकते हैं, तो चलो देखते हैं कि first numerical क्या है, अब battery of EMF 4 volt and internal resistance 1 ohm is connected in parallel, with another battery of EMF 1 volt and internal resistance 1 ohm, यह देखो मैं यहाँ पर 4 volt की battery लिए है, internal resistance उसके साथ connect किया है, 1 ohm का, right, और यह जो connection है, battery और internal resistance का, यह किसके साथ connect किया है, और कईसे connect किया है, parallel, with another battery of EMF 1 volt, यह कि और एक battery है 1 volt की and internal resistance 1 ohm, यह और यह दोलोग parallel के connect किया, right, with their like poles connected together, यह कि positive terminal को positive connect किया है और negative को negative connect किया है, यह कि like poles to have, हम लोग में एक साथ में जोड़े हैं, the combination is used to send current through an external resistance of two ohm, यानि कि यह combination में से हम लोग यह जो external resistance है, इसमें से current pass करेंगे, हमें find क्या करना है, calculate the current through the external resistance, यानि कि यहां से जो भी current pass होचा है, वो हमें find करना है, तो देखते हैं कि यह numerical कैसे solve करेंगे, सबसे पहले हम लोग इस diagram को बनाएंगे और इसका naming कर लेते हैं, मनले यह A है point, B point, C, D, E, और F, तो हम लोग ने क्या किया, naming किया, right, फिर यहां पर कितने loops हैं, देखो, यह loop बनेगा और यह loop बनेगा, तो दो loops हैं, तो दो current होँगे, right, और दो loop हैं, तो दो currents होँगे, तो दो equations form हो जाएंगे, इन दो equations को solve लगर करेंगे, तो हमें current में करेंगे, तो पहले, यहां पर देखो, यह plus कर देना लगा है, और यह minus है, conventional current कैसे फिर होता है, minus से लेके plus, यानि कि मैं ऐसे mark होता है, right, so assume कर लेते हैं, यह current कुछ I1 रहेगा, तो यह current आगे पास हो जाएगा, तो यह भी क्या रहेगा, I1, right, अब यह current बैटरी में enter हो रहा है, तो यहां पर भी enter होगा, so I1, फिर यहां पर भी I1 आएगा, फिर यह भी क्या रहेगा, I1 रहेगा, right, तो मैंने यह वाला जो branch था, उसको मैंने क्या किया, current को mark किया, अब यहां पर देखते हैं, यह वाला branch को यहां से भी current निकलेगा, मान लेते हैं, कुछ I2 current रहेगा, right, यह current I2 यहां से निकल रहा था, तो इसमें I2 भी जाएगा, right, यह I2 निकल रहा है, तो I2 भी enter करेगा, right, अब ही देखो, यह जो junction, बी junction, यहां पर हम लोग केसी अलगना करते हैं, क्योंकि हमें यह current find करना है, आपको मैंने shortcut बता था, कि अगर दो, यहां पर तीन branches हैं, मान लोग यह branch है, यह branch है, और यह branch है, तो आपको यह वाले branch में से current find करना है, तो वो unknown current है, तो हम लोग क्या करेंगे, यहां पर outward direction में current को mark करेंगे, और उसको कैसा लेकिन यह जो enter करना है, देखो, सबसे पहले ध्यान से सुनना, इसको मैंने outward, यहां है कि junction से दूर, उसको mark किया, यह सबसे important step है, धान में रहतों, फिर देखो, यह current enter कर रहा है, तो यहां पर प्लस लिखो, आईवन, यह भी enter कर रहा है, तो यह भी क्या लिखो, प्लस आईटो लिखो, यह direct आईजी जाए, तो यहां पर current क्या हो रहा है, यही current आईगा, आईवन, प्लस आईटो, तो देखो, किसी भी numerical को solve करने के लिए, सबसे पहले, आपको क्या कर रहा है, आपको number of loops identify कर रहा है, इस diagram में कितने loops ने, यह एक loop है, और यह एक loop है, दो loops, तो दो currents होंगे, और दो equations पॉंगे, और दो equations को simultaneous लिएकर solve कर ले रहा है, तो हमें currents मिल जाएगे, तो पहला step है, current की direction मार करना, फिर उसके बाद क्या कर रहा है, अभी हम लोग को potential difference लिखना है, क्या लिखना है, potential difference, और potential difference क्या होता है, current into a resistance, तो देखते है, current entering, यहाँ पे enter कर रहा है, तो यहाँ पे plus mark करो, यहाँ पे leave कर रहा है, minus mark करो, यहाँ पे enter कर रहा है, plus mark करो, leave कर रहा है, minus mark करो, यहाँ पे current enter कर रहा है, तो plus mark करो, और leave कर रहा है, तो minus mark करो, यहाँ पे current enter कर रहा है, तो plus mark और leave कर रहा है, तो minus mark, यहाँ कि मैंने सभी signs को mark किया, अभी मुझे लिखना है PD, potential difference कैसा लिखते है, current into resistance, So current क्या है? I1 और यह 1. So 1 into I1 is I1. Right? फिर यहाँ पर मैं 1 into I1 रहता है. फिर यहाँ पर देखें यह current है I2 और यह resistance है 1. So 1 into I2 यहाँ की current into resistance यहाँ की PD मार्क करना है. current क्या है? I1 प्लस I2 और resistance कितना है? Resistance कितना है? 2. So 2 into I1 प्लस I2. So मैंने क्या किया? सभी PD को मार्क किया. potential difference को मार्क किया. अभी next step क्या है कि KVL अपलाई करना है? केर चोप्स, voltage, log. तो देखते हैं सबसे पहला हम लोग क्या करते हैं? यह वाला लूप लेता है. देखो लूप या तो आप यह भी लूप ले सकते हैं यह भी लूप ले सकते हैं या तो यह आउटर वाला जो करता है. आप कोई भी करते हैं? कौँचा भी लूप यहाँ पर कंसिदर कर सकते हैं? तो KVL अट और लूप क्या है? आउटर लूप लेता है मैं A, B, C, फिर यहाँ पर D, फिर यह E, F, और यह D. तो यह वाले लूप को मैं क्या करता है? KVL अपलाई करने से पहले मैं यहां हैं पर लेकर मैंने से प्लस करके मैंज, यहां होगा है? क्यूंशा साइन साइन से छड़ करता है? Jadi MINUS. टॉवाई सीमदी कर, आई बन प्लस आई तो फिर यहां पर आएंगे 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 फिर यहां पर प्लस से लेके माइनस माइनस से लेगे प्लस, राइस होगा है, प्लस होगा है, तो यहां से यहां तक राइस होगा, तो consider कॉंसे सेंट कर रहा है, प्लस, तो प्लस 4, और यहां तक कॉंट, तो यह अल्टिबर एक समझिया हुआ, 0, चलो इसको थूरा सा सिंप्लिफाई कर लेगा है, therefore, यह माइनस इ 3I1, और यह वारा, माइनस 2I2, और यह उदर जाए कि क्या हो जाएगा, माइनस 4 हो जाएगा, मैं सभी जगायों का माइनस से एंसर कर लेता है, तो 3I1 प्लस 2I2 is equal to 4, तो यहां तक समझा, अभी क्या करेंगे, नेक्स्ट लूप में KVL अप्लाए करेंगे, या तो यह लू आट, कौन सा लूप, अभी लूप लेते हैं, A, B, E, F, A, B, E, F, और फिर से A, तो इस लूप में क्या करते हैं, यह लेफ्ट साइड कर जो लूप में, उसमें KVL अप्लाए करेंगे, तो हम लोग स्टार्ट करेंगे, A पॉइंट से राइट, तो A पॉइंट से स्टार्ट करते हैं, ऐसा जाना है, प्लस से लेके माइनस, नेगेटिव साइन कंचेडर करो, और यहाँ पर क्या है, 1V है, तो 1, फिर यहाँ पर माइनस से लेके प्लस है, तो माइनस से लेके प्लस है, तो उसको क्या कंचेडर करना है, प्लस कंचेडर करना है, और फिर पीडी कितना है 1 into i2 मैंने i2 लिखा और फिर यहां से आगे जाना है ऐसा तो प्लस से लेके माइनस कुँछा साइन आएगा माइनस नहीं जाएगा फिर PD क्या है i1 है आगे क्या है बैटरी है माइनस से लेके प्लस तो क्या हो जाएगा प्लस हो जाएगा और ये कितना है, 4, तो ये कितना हो जाएगा, अलीज़ इवराइब साव जीरो हो जाएगा, चलो इसको simplify करने देरो नहीं सा, पहला में i1 लिखता है, ये था ये minus i1 यहाँ यहाँ पही लिखा, फिर plus i2 वाला में टर्म निखता है, और फिर ये minus 1 और plus 4, कितना हो जाएगा, minus मंह प्लस 4 त्री उजाएगा जाएगा होगा मालगे हिसको फिर से कॉलकस कर लाका कवा यहां से स्टर्थच करता है यहां से माइनकर लेकर प्लस काल नाम is a plexander the minus i1 और यह plus 4 or equal to 0 तो यह minus i1 यहाँ फिलिका हूँ यह i2 फिलिक 4 minus 1 3 और आगे जाके minus 3 होगा चलो इसको equation number 2 बोड़ बिते है अभी देखो हम लोग को क्या कर रहा है यह दोलो equation को simultaneously solve कर रहा है तो सबसे पहले थोड़ा सा simplify कर लेते हैं इसको और इसको तो इसको मैं यहाँ 3 से multiply कर रहा है तो यह equation क्या बन जाएगा 3 into minus i1 is minus 3 i1 plus 3 into i2 3 into i2 equals 3 is a 9 so minus 9 हो जाएगा तो इसको equation number 3 बोड़ देखे अभी देखो 1 और 3 का simply addition है 1 और 3 का simply addition so add in 1 and 3 1 और 3 को add करना है तो 1 को और 3 को add करना है तो 3 add पहला हिएग में पहले बना लिखते है so 3 i1 plus 2 i2 is equal to 4 और add करना है किसके साथ यह minus 3 i1 plus 3 i2 is equal to minus 9 simply add करना है तो यह 0 हो जाएगा 3 और 2 कितना हो जाएगा 5 i2 हो जाएगा right equals to कितना हो जाएगा minus 9 plus 4 minus 5 हो जाएगा तो यह i2 कितना हो जाएगा minus 1 and here तो यह i2 आया minus 1 and here अभी देखो यह i2 जो है कोई तो एक equation में पूट करने चोला इस equation में पूट कर लेगे so consider in equation 1 so 3 i1 plus 2 i2 is equal to 4 इसने i2 का बाएग पूट कर लेगे so therefore 3 i1 plus तो i is into i2 कि जाएगा भी कितना है minus 1 so is equal to 4 therefore 3 i1 यह minus 2 और उदर जाएगा यह minus 2 और जाएगा यह minus 2 और जाएगा plus 2 और जाएगा so 4 plus 2 कितना और जाएगा 6 और जाएगा so therefore i1 is equal to कितना है 6 divided by 3 तो 3 दो जाएग 6 so 2 i1 का बाएगा so i1 का बाएगा 2 i1 का बाएगा right अभी देखो हम लोग को find क्या कर रहा है इस एक्स्टरनल रेजिस्टन्स में से को और कितना करेंट फ्लो हाँ तो यहां से तो i1 plus i2 फ्लो हरा है right so मैं यहाद लिखता है therefore current through 2 ohm register 2 ohm register तो वो कितना है i1 plus i2 is equal अभी देखो i1 का बाएगा कितना है 2 2 और i2 का बाएगा कितना है minus 1 right so 2 minus 1 कितना है 1 amp so यह i1 plus i2 कितना है 1 amp so current through 2 ohm resistance कितना है 1 amp next example देखते है a voltmeter has a resistance of 30 ohm एक voltmeter का resistance दिया है 30 ohm what will be its reading यालि किसका reading find करना है when it is connected across यह जो voltmeter है यह किसके across connect किया है एक EMF है 2 volt का और जिसका internal resistance है 10 ohm देखो across connect करना मतलब बिल्कुल parallel connect करना है तो हमें find क्या करना है यह V find करना है यह voltmeter का reading find करना है तो सबसे पहले इस डाइग्राम में एकी loop है तो एकी current होगा उसको मैं mark कर लेता है देखो यह प्लस से निकलेगा current तो यह i mark कर लेता है यह i होगा यह भी क्या होगा i होगा यह भी क्या होगा i होगा यह भी क्या होगा और यह भी क्या होगा i होगा यह भी i होगा तो i find कर रहा हुझे तो मैं कहीं से लिखो i is equal to i क्या होता है voltage divided by resistance simple so voltage कितना है 2V 2 divided by resistance देखोए आपे दो resistance यह से 30 और 10 तो मैं लिखता है तो 2 divided by 2 220 जा voltage कितना होगा 1 upon 20 ampere तो यह current मिलने के बाद अभी मुझे find करना है यहां का voltage क्या find करना है voltage find करना है voltage find करना है voltage find करना है तो यह voltage करना है so v is equal to यह क्या रहेगा v is equal to i into यह resistance so i into resistance कितना है 30 right so i का value कुट कर देते है i का value कितना है 1 upon 20 into 30 so यह 0 cancel होगा right so कितना है 3 upon 2 volt इसका हम लोग सी decimal में लिखते है 2 बंजा 2 2 बंजा 2 1 बंजा 10 बंजा 2 5 बंजा 10 so कितना होगा 1.5 volt तो यह answer तो इसी example को आम लोग फिर से अलग मेतल से देते है जो हमारा regular method है right मैंने तो current को mark किया है अभी मुझे क्या mark करना है potential difference को mark करना है देखो enter कर रहा है तो plus mark करो और leave कर रहा है तो minus mark करो यहां में देखो enter कर रहा है तो plus mark करो और leave कर रहा है तो minus mark करो right तो मैंने यह जो sign है उनको mark किया अभी potential difference को mark करना है यहां का potential difference क्या होगा यह current into resistance तो जा होगा 30 into i होगा right तो यह होगा potential difference और यहां का potential difference कितना होगा 10 into i यह मैं निता है आपके 10 into i यह potential difference अभी देखो इसी लूप को मैं मुझे के वील अप्लाए करता है तो सबसे पहले इसको मैं कुछ नाम देता है तो a b c और d तो kvl अप्लाए करते हैं so kvl at a b c d और a तो kvl अप्लाए करते हैं यहां से start करना है तो इसे निकाल दे तो plus से लेके minus negative consider करो और कितना है तू ओल्ट फिर यहां पे minus से लेके plus क्या हो जाएगा और यह कितना है pd दीखना है तो 10 i फिर यहां से आगे जाएंगे फिर minus से लेके plus plus हो जाएगा यहां का pd 30 into i so 30 into i is equal to कितना होगा 0 होगा राइट क्योंकि algebra exam क्या होता है 0 होता है so 30 plus 10 कितना हो जाएगा 40 40 i हो जाएगा equal to यह minus से लेके plus 2 हो जाएगा so i is equal to कितना है 2 upon 40 i 21 चांट 2 220 is a 40 so i equal कितना है 1 upon 20 आप यह i आया अब यह i देखो यहां में put कर रहा है क्योंकि यह potential difference निकाला है यह potential difference यहां तो ओल्ट मेंटर का reading मतलब यह V निकाला है तो यह V कितना है 30 into i right तो 30 into i i कितना है 30 into 1 upon 20 तो यह हो जाएगा 3 upon 2 that is V is equal to कितना हो जाएगा 1.5 वोल्ट तो यह regular method से आपका answer आ जाएगा कितना है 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 झाल झाल